आगरा में सरवाधेत लोग प्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें देशभर में इन दुनों कोबिट नाइंटीन की दूसरी लहर चल रही है इस लहर से तादनगरी भी अचूती नहीं है तादनगरी में हर रोज सेकड़ मरीज कोबिट के सामने आ रहे हैं हम संस्ता के अद्दक्षियों मरिष्ट समाज सभी बिक्रम शुकला ने इस माहौल में शेहर के लोगों से सकरात्मक रहनी के अपील की है जैसा कि आज तक नहीं देखा गया किसी के भी जीवन काल में ऐसा समय नहीं आया होगा जब इतनी बड़ी महामारी हुई है और इस क्रम में में सबसे पहले तो जो हमारे शेहर के बहुत सारे समाज सेवी बहुत सारे कोविट फाइटर्स या डॉक्टर्स और एड्मिनिस्टेटेव बॉडिस के जो कार करता थे या समाज सेवी थे वो जो एक्सफायर कर गये हैं उनको मेरी हार्दिक श्रधांजली है क्योंकि वो जल्दी हमारे इस उनका जीवन काल जल्दी समाप्त हो गया और जैसा वो कार कर रहे थे तो वो एक अच्छा और समाज को अपना समय दे सकते थे उसके लिए कार कर सकते थे मेरा मला एक आगरह है कि जो इस समय negativity तो है ही तो ये जरूरी नहीं है कि वो सिर्फ COVID से मर रहा है वो heart failure से भी हो सकता है उसकी diabetes भी बढ़ सकती है और बहुत सारे reason ऐसे हो सकते हैं कि वो उस डर की वज़े से अपने आपको collapse कर गया और मेरी कामना है या प्रातना है इश्वर से कि जल से जल हम इस कठिन दोर से निकल के आएं और अंधिरे से उजाले की तरफ जा सकते हैं